हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है नरेंद्र और मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं YouTube channel account sure solution में। आज का अपना टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है। आज के टॉपिक में मैं आपके लिए बताऊंगा Busy Softwere से चेक प्रिंट कैसे करें। तो दोस्तों अपना जो आज का टॉपिक है बहुत ही इम्पोर्टेंट है और ये जो टॉपिक है इसके बारे में काफ़ी लोगों ने वीडियो भी बना रखा होगा और आपने देखा भी होगा। तो मैं आपके लिए अलग ही तरीके से आपके लिए बताऊंगा। जैसे इसकी आप कॉन्फ़िगरेशन करोगे तो बिल्कुल क्लियर तरीके से आपको समझ आ जाएगा कि इसकी कॉन्फ़िगरेशन आपको किस तरीके से करनी है। तो फर्स्ट एक मेरे पास इमेज है, उसको मैं आपके लिए बता देता हूँ कि ये मेरे पास इमेज है। इसमें आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे मेरे पास चेक भी है, यानी मेरे पास चेक का एक फॉर्मेट है। और इसमें जैसे आप सेट करते हो, यानी जो भी सेट करोगे वो इस तरीके से शो हो जाएगा। जैसे आपको डेट, अमाउंट, लेफ्ट राइट या अप डाउन करना है तो आप कर सकते हो। एक तो ये है एसबीआई बैंक का, दूसरा मेरे पास एक फॉर्मेट है आईसीआई बैंक का। तो दोस्तों ये जो दोनों फॉर्मेट है और एक मैंने एचडीएफसी के नाम से भी बना रखा है, वो मैं आपके लिए बना के बताऊंगा कि इस तरीके से आपको बनाना है और कहाँ से इस ऑप्शन को Enable करना है। तो दोस्तों अगर इस वीडियो को आप देख लेते हो तो आप इजी तरीके से आप अपने Busy Softwere से चेक प्रिंट कर सकते हो। तो वीडियो आपको एंड तक देखना है। चैनल पे नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है। तो आ जाते हैं अपने टॉपिक पे। तो फर्स्ट आपको क्या करना है, बीजी से अगर आप प्रिंट निकालना चाहते हो यानी चेक प्रिंट करना चाहते हो तो एक ऑप्शन आपको Enable करना होगा। वो ऑप्शन क्या है, फर्स्ट इस ऑप्शन को Enable करने के लिए आपको एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करना है, कॉन्फ़िगरेशन पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हो फीचर्स ऑप्शन, इस पे क्लिक करना है और जो अकाउंट्स का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख पा रहे हो बैंकिंग ऑप्शंस, इसमें ये जो फोर्थ नंबर का है Cheque Printing, इस पे आपको टिक मार्क करना है। टिक मार्क करने के बाद यहाँ से कर देना है सेव। जैसे आप सेव कर देते हो, जैसे इस ऑप्शन को आपने Enable कर दिया है तो एक ऑप्शन आपके ऐड हो गया है। अब वो कहाँ से आपको देखना है, इसको देखने के लिए आप जैसे एडमिनिस्ट्रेशन पे क्लिक करोगे, कॉन्फ़िगरेशन पे आप क्लिक करोगे और यहाँ पे आप देख पा रहे हो कि Cheque Printing का एक नया ऑप्शन आपके पास देखने को मिलेगा, क्योंकि वो जो ऑप्शन आपने अनेबल किया है और जैसे आपने अनेबल किया है तो आपके सामने यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया है। अब इस पे आप Cheque Printing का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक करोगे तो मैंने यहाँ पे दो बैंक जोड़ रखे हैं और तीसरा जो बैंक है, तीसरा कौन सा बैंक है, HDFC। तो दोस्तों अगर आप नया जो फॉर्मेट आप बनाना चाहते हो तो इसके लिए आपको क्या करना है, ऐड फॉर्मेट पे आपको क्लिक करना है। मैं यहाँ पे कोई सा भी बैंक बना देता हूँ। मैंने तीन बैंक यहाँ पे ऐड कर रखे हैं। तो दोस्तों यहाँ पे मैं एक्सिस बैंक कर देता हूँ। यहाँ पे मैंने एक्सिस बैंक एंटर किया। तो इस तरीके से तो आपको जो भी आपका बैंक ऐड करना है, यानी बैंक का जो फॉर्मेट आपको ऐड करना है तो यहाँ से कर लेना है। अब मैं आपके लिए HDFC bank की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो किस तरीके से करनी है, जो कि मैंने अभी आपके लिए बताया था। ये इमेज में आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे एक चेक भी मेरे सामने है, ब्लैंक चेक है। और ये जो मैं सेट करने का जो तरीका आपके लिए बताऊंगा, आपने भी यूट्यूब पर काफ़ी वीडियो देखी होगी, लेकिन इसमें जो तरीका मैं आपके लिए बताऊंगा बिल्कुल इजी है और आप भी कर सकते हो। तो यहाँ से आपको क्या करना है, वापस से आपको Busy Software ओपन कर लेना है और ये जो ऑप्शन है HDFC पे क्लिक करना है। कॉन्फ़िगर फॉर्मेट जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कॉन्फ़िगर चेक पे आपको क्लिक करना है। इस पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो इस तरीके से आपका इंटरफेस नज़र आएगा। तो अब आपको क्या करना है, तो दोस्तों मैंने जो चेक के जो फॉर्मेट है मैंने डाउनलोड कर रखे हैं, आप भी कर सकते हो। अगर आप डाउनलोड करना चाहते हो, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में वो जो फॉर्मेट है उसका लिंक दे दूंगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। और आप इजी तरीके से अगर उस फॉर्मेट को आप डाउनलोड कर लेते हो तो आप इजी तरीके से प्रिंट कर सकते हो अपने चेक पर। जो मैंने HDFC का जो चेक डाउनलोड किया था उसको एक बार मैं सेट करके आपके लिए दिखा देता हूँ। तो यहाँ से आपको इस फोल्डर पे आपको क्लिक करना है और अब आप देख पा रहे हो कि HDFC check, यहाँ से इस पे क्लिक करना है और यहाँ से कर देना है आपको ओपन। जैसे आप ओपन करोगे तो अब आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे ये आपका जो भी चेक है इस तरीके से सेट हो जाएगा। अब आप जैसे इसको लेफ्ट राइट अप डाउन जैसे आप करोगे, यानी ये अकाउंट पे का जो ऑप्शन है इसको यहाँ से आपने यहाँ सेट कर दिया, यानी यहाँ से सेट कर दिया। इसके बाद जो प्रिंट नेम है, चेक प्रिंट नेम, तो इसको अगर आप लेफ्ट राइट करना चाहते हो तो अपने हिसाब से आप कर सकते हो, डाउन भी आप कर सकते हो। यहाँ से इसको मुझे थोड़ा डाउन करना है, इसके बाद और डाउन करना है और जिस तरीके से आप सेट करना चाहते हो तो यहाँ पे नीचे आप देख पा रहे हो कि इसका जो अमाउंट है, अमाउंट आप जैसे ये नीचे का जो सेट हो गया कंप्लीट तरीके से, इसको थोड़ा और डाउन में कर देता हूँ। ये अमाउंट भी मैंने सेट कर दिया। इसके बाद आप देख पा रहे हो कि ये जो अमाउंट है, अमाउंट आपके अमाउंट के बॉक्स में आपने सेट कर दिया है। ये जो आपका चेक है, यानी जो मैंने ये फॉर्मेट डाउनलोड किया था, ये आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। ब्लैंक जो चेक होता है वो वहाँ से डाउनलोड कर सकते हो और इस तरीके से आपको सेट करना है। और यहाँ पे आपको क्या करना है, यहाँ से आपको करना है ओके। ओके करने के बाद यहाँ से कर देना है आपको सेव। सेव करने के बाद ये आपने सेट कर दिया। अब दूसरा जो आईसीआई का जो मैंने सेट किया है, एक बार इसको भी मैं आपके लिए दिखा देता हूँ। कॉन्फ़िगर फॉर्मेट पे आपको क्लिक करना है, कॉन्फ़िगर चेक पे आपको क्लिक करना है। अब आप इसमें देख पा रहे हो कि यहाँ पे बिल्कुल क्लियर तरीके से ये सेट है, इसकी डेट, अकाउंट पे, चेक प्रिंट नेम। तो दोस्तों इस, इसको लेफ्ट या राइट या अप या डाउन करना चाहते हो तो यहाँ से सेट कर सकते हो। और इसको जैसे मान लो मैं इसको नीचे करता हूँ तो ये नीचे आ जाएगा। और तो दोस्तों इस तरीके से आपको अपना जो चेक है वो आपको प्रिंट करना है। अगर आपको Cheque Printing में कोई प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो। और यहाँ से आपने जो भी ब्लैंक चेक आपने डाउनलोड किया है आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। और वहाँ पे जैसे आईसीआई ब्लैंक चेक आप क्लिक करोगे और वहाँ से जो भी चेक आता है वो आप डाउनलोड कर सकते हो। और जैसे मैंने जो भी चेक डाउनलोड किए थे, एचडीएफसी का किया था, आईसीआई का किया था, एसबीआई का किया था, तो यहाँ से तीनों चेक है, ब्लैंक चेक है। और यहाँ से मैंने इसको सेट कर रखा है। सेट करने के बाद यहाँ से कर दिया मैंने इसको, तो इसका जो भी बैंक है, यानी कौन सा बैंक है, एक बार मैं आपके लिए दिखा दूं, आईसीआई बैंक है। तो आईसीआई का जो फॉर्मेट है वो सेलेक्ट कर लेना है और यहाँ से करना है ओके। इसके बाद यहाँ से कर दिया मैंने सेव। नेक्स्ट जो एसबीआई वाला है, एसबीआई वाला भी जो मैंने सेट कर रखा है वो भी मैं आपके लिए दिखा देता हूँ। आपको कुछ भी चेंज नहीं करना है, आपको डायरेक्ट आपका बैंक ऐड करना है। इसके बाद कॉन्फ़िगर फॉर्मेट पे आपको क्लिक करना है, यहाँ से कॉन्फ़िगर चेक पे आपको क्लिक करना है। और ये जो फॉर्मेट है, यानी जो आपका चेक का फॉर्मेट है, यहाँ से आपको इमेज सेलेक्ट कर लेना है। और इसके बाद यहाँ से अप डाउन आपके हिसाब से सेट करके और आप प्रिंट निकाल सकते हो। इसके अलावा यहाँ से आपने जैसे ही सेट कर दिया तो आपका जो प्रिंट लगाने का जो तरीका रहेगा, यानी आप जैसे प्रिंट में लगाओगे तो ये जो उल्टी साइड से आपको लगाना है, जैसे आप इसको लगाओगे इस साइड से लगाना है, ये आगे मुंह रहेगा और ये रहेगा पीछे। तो जैसे ही प्रिंट होगा ये इस तरीके से यहाँ से प्रिंट होता हुआ आ जाएगा और आप इजी तरीके से प्रिंट निकाल सकते हो।
अब ये तो मैंने आपके लिए चेक की जो कॉन्फ़िगरेशन है वो मैंने आपके लिए बता दी है। अब प्रिंट आपको कैसे निकालना है ये तरीका भी आपको बताना पड़ेगा, क्योंकि ये तो आपने सीख लिया है। इसके बाद यहाँ से कर देना है ओके। जो भी आपका बैंक है वो उस बैंक का आपको चेक डाउनलोड कर लेना है, उसके बाद ही आपको कॉन्फ़िगरेशन करनी है। और यहाँ से कर दिया मैंने सेव। तो दोस्तों ये फर्स्ट कॉन्फ़िगरेशन तो आपने कर ली है। इसके बाद नेक्स्ट आपको क्या करना है, जो भी आपका बैंक है वो आपको सेलेक्ट करना है। जैसे मेरा एसबीआई बैंक है और दो सौ छियानवे इसका नंबर है लास्ट का। तो यहाँ से आप जैसे बैंक सेलेक्ट करोगे तो यहाँ पे अनेबल Cheque Printing का जो ऑप्शन आएगा, इसको आपको यहाँ पे आपके पास एन होगा तो यहाँ से आपको वाई करना है। वाई करने के बाद जैसे ये जो फॉर्मेट है कौन से बैंक का है, एसबीआई का। तो यहाँ से एसबीआई मैंने जो फॉर्मेट जितने भी फॉर्मेट बना रखे हैं वो सारे आपके सामने आ जाएंगे। जैसे आप भी बनाओगे तो आपके सामने आ जाएंगे। और यहाँ से आपको सेलेक्ट करना है आपका बैंक, बैंक आपको सेलेक्ट करना है। इसके बाद कर देना है आपको सेव। अब आपको क्या करना है, जैसे आपकी जो भी पार्टी है, यानी मेरी पार्टी है अभिनंदन, अभिनंदन मैंने सेलेक्ट किया और जैसे मैं एंटर करूँगा, एंटर करने के बाद आप देख पा रहे हो यहाँ पे बेनिफिशियरी नेम, यानी ये जो आप कॉन्फ़िगरेशन करोगे इस पार्टी के नाम से आप चेक दोगे अभिनंदन एजेंसीज के नाम से, तो यहाँ पे आपको जो प्रिंट करना है वो आपको यहाँ पे लिखना है, जैसे अभिनंदन एजेंसीज। इसके बाद करना है आपको सेव। सेव करने के बाद यहाँ से कर देना है ओके। ओके करने के बाद ये कॉन्फ़िगरेशन आपने कर दी है। इसके बाद आपको आगे क्या करना है, अब मैं एक एंट्री आपके लिए करके दिखा देता हूँ कि जैसे अभिनंदन है उसके लिए मैंने चेक दिया, कितने अमाउंट का दिया, दस हज़ार रुपये का। तो यहाँ पे मैं एक एंट्री आपके लिए करके दिखा देता हूँ। आज डेट है तेरह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस, तेरह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस मैंने एंटर किया। इसके बाद पार्टी का नाम क्या है, अभिनंदन। अभिनंदन एजेंसी जैसे मैंने एंटर किया तो इसका जो भी बैलेंस है, यानी मैं दस हज़ार रुपये देना चाहता हूँ, और यहाँ पे मैंने एंटर किया और यहाँ पे जैसे चेक नंबर मैं लिख देता हूँ, जो भी चेक नंबर है वन टू थ्री फोर फाइव, ये रिकॉर्ड के लिए लिख रहा हूँ कि मैंने ये जो चेक नंबर है ये मैंने इस पार्टी के लिए दे दिया है। जब भी ये चेक ये पार्टी लगाएगी तो अपने खाते से इतने अमाउंट यानी दस हज़ार रुपये का अमाउंट कम हो जाएगा। तो यहाँ से मैंने अपना बैंक सेलेक्ट किया, बैंक का जो नेम है आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद जैसे इस एंट्री को आप सेव करोगे तो आपसे पूछा जाएगा कि आप इस जो प्रिंट है इसका प्रिंट निकालना चाहते हो तो यहाँ से आप अगर आप निकालना चाहते हो तो यहाँ से आपको यस करना है। यस करने के बाद आपका जो बैंक का जो फॉर्मेट है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों मैंने जितने भी फॉर्मेट बना रखे थे, Axis bank, H D F C bank, I C I bank, S B I bank, तो जो भी आपका बैंक है वो आपको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ से आपको विद अकाउंट अमाउंट आपको एंटर करना है। एंटर करने के बाद इस तरीके से आपके सामने शो होगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है, ओके पे आपको क्लिक करना है। ओके पे करने के बाद यहाँ से प्रीव्यू पे मैं एक बार क्लिक करके आपके लिए दिखा देता हूँ कि इस तरीके से आपका जो प्रिंट शो होगा। यानी आपने अभी जो फॉर्मेट मैंने सेट करके आपके लिए बताया था इस तरीके से आपको सेट कर लेना है। और जैसे आप प्रिंट निकालोगे, निकालने का तरीका भी मैंने आपके लिए बताया था कि यहाँ से ये जो इमेज है ये आपने कंप्लीट तरीके से सेट कर रखा है और आपको जो ये प्रिंट लगाना है यानी प्रिंट करने के लिए जैसे आप चेक रखोगे तो ये आगे रहेगा इसका मुंह और ये पीछे रहेगा, इधर से प्रिंट होते हुए आएगा। और ये एक बार आपको सेट कर लेना है कि आपका जो प्रिंट निकलेगा यानी चेक जो प्रिंट करोगे वो कहाँ पे आपको रखना है। तो दोस्तों ये कॉन्फ़िगरेशन भी आप कर सकते हो। तो दोस्तों ये तो मैंने आपके लिए सिंगल पार्टी का आपके लिए चेक प्रिंट करना आपके लिए बताया है। तो दोस्तों इसमें नेक्स्ट जो ऑप्शन है, यानी एक बार मैं आपके लिए बता दूं कि यहाँ पे प्रिंट ईमेल एसएमएस का जो ऑप्शन है, जैसे आप उस ऑप्शन को अनेबल करते हो, Cheque Printing का ऑप्शन को अनेबल करते हो, तो यहाँ पे भी एक ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। और जिन पार्टियों के लिए आपने चेक दिया है उनको एक साथ आप प्रिंट भी कर सकते हो। तो प्रिंट करने का जो तरीका है वो भी बल्क में जो आप प्रिंट करना चाहते हो तो आप कैसे कर सकते हो, यहाँ पे आपको प्रिंट ईमेल एसएमएस पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे प्रिंट यूटिलिटी का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ आप देख पा रहे हो कि यहाँ पे Cheque Printing का जो ऑप्शन है इस पे आपको क्लिक करना है। और यहाँ पे जो भी आपका बैंक है, यानी कौन सा बैंक है, एसबीआई बैंक है। इसके बाद जैसे मैंने यहाँ पे एंटर किया एक पाँच से और इकतीस पाँच डेट मैंने एंटर कर दी है। और यहाँ पे कौन सा फॉर्मेट है, एसबीआई फॉर्मेट। तो दोस्तों मैंने यहाँ पे कोई ट्रांजैक्शन नहीं कर रखे हैं। तो दोस्तों बल्क में भी आप प्रिंट कर सकते हो। यहाँ पे मैंने कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं कर रखा है इसलिए कोई भी अकाउंट नहीं सामने आ रहा है।
तो दोस्तों अगर आप भी चाहते हो प्रिंट करना, आपका जो चेक है उस पर पार्टी का नाम प्रिंट करना चाहते हो, तो आपके एक तो फर्स्ट बेनिफिट आपको क्या मिलेगा कि आपके चेक वेस्ट नहीं जाएंगे। जैसे आप फर्स्ट में सेट करके देखोगे तो फर्स्ट में आपके दिक्कत आ सकती है, एक या दो चेक आपके ख़राब हो सकते हैं, लेकिन आगे के लिए आप फिक्स कर लेना कि यहाँ से आपको चेक रखना है और यहाँ से आप सेट करके निकालोगे तो इस तरीके से आपका बढ़िया प्रिंट आउट निकल आएगा। तो दोस्तों इस वीडियो को देख के आप इजी तरीके से Busy Softwere से अपना जो चेक है वो प्रिंट कर सकते हो। ये तो आईसीआई का है। नेक्स्ट मैंने आपके लिए क्या बताया था, एसबीआई का, तो एसबीआई का भी आप प्रिंट कर सकते हो। और ये जो ब्लैंक चेक है वो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। दोस्तों मैंने रिसेंटली जो वीडियो अपलोड करी थी, यानी एक बार मैं आपके लिए बता दूं कि वो जो वीडियो थी किसकी थी, बिल Format की। तो दोस्तों अगर आप Busy Softwere में कोई सा भी बिल Format बनवाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो और अपना जो नंबर है यानी आपका जो कॉन्टैक्ट नंबर है वो कमेंट बॉक्स में आपको एंटर करना है। दोस्तों अगर आप Busy Softwere सीखना चाहते हो तो चैनल को सब्सक्राइब आपको करना है और आपके दोस्त या आपके मित्र जो भी Busy Softwere यूज करते हैं उनके लिए अपना जो चैनल है उसकी एडवाइस आपको देनी है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ। Thank you.